आज का हमारा सफर है खीरगंगा का खीरगंगा हिमाचिल प्रदेश के कुलो डिस्टिक में पारवती वैली की एक बहुत ही सरीन लोकेशन है पारवती रिवर के किनारे पर ट्रेक करने से लेकर बहुत ही ब्यूटिफूल वाटो फॉल्स के नजारों का ये ट्रेक आज हम इस सफर में पूरा करेंगे इस वीडियो को पूरा देखने से पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें खीर गंगा ट्रेक की डिटेल इंफॉर्मिशन आपको इस ब्लॉग में देखने को मिलेगी और अगर आप भी खीर गंगा आने का प्लैन कर रहे हैं तो इस वीडियो में आपके लिए बहुत कुछ है तो इस वीडियो को एंड तक जरूर देखें हमने अपना खीर गंगा का ट्रिप स्टार्ट किया कसोल से कसोल से आराउंड डेट घंटा ड्राइव करने के बाद हम पहुंचे बर्शैनी और बर्शैनी में अपनी गाड़ी पार्क करके हम लोग कलगा विलेज चले गए कलगा विलेज खीर गंगा ट्रेक का बेस पॉइंट है और अपने आप में भी ये गाओं एक बहुत ही ब्यूटिफुल गाओं है खीर गंगा ट्रेक अराउंड 13 किलो मिटर्स का एक ट्रेक है जिसे हमने पूरा किया राउंड 6 गंटे में बर्शैनी विलेज रोड से वेल कनेक्टिड है और बर्शैनी से निरेस्ट गुलु एरपोर्ट है और निरेस्ट मेज़र रेलवे स्टेशन चंदीगर रेलवे स्टेशन है डेली से बर्शैनी की ड्राइब अराउंं 10 तू 12 आर्ज में पूरी की जा सकती है खीरगंगा की एलिवेशन अराउंड 10,050 फीट है इसलिए विंटर्स में यहाँ पर भी काफी स्नो पड़ती है खीरगंगा ट्रेक की एक खास बात ये है कि जब ये ट्रेक करने के बाद आप खीरगंगा टॉप पर पहुंचते हैं तो वहाँ पर पारवती कुंड में एक हाट वाटर डिप लेने के बाद हमारे ट्रेक की पूरी थकान मिट जाती है और वो एक बहुत ही रिफ्रेशिंग एक्सपिरियंस है खीरगंगा ट्रेक एक मॉडरेट ट्रेक है और इस ट्रेक की एक खास बात ये है कि इस ट्रेक में हमें सिर्फ मनजिल ही पसंद नहीं आने वाली है बलकि इस ट्रेक का पूरा सफर भी इतना ब्यूटिफुल है कि यहां पे नजारों की कोई कमी नहीं है एक बहुत ही अच्छा नजारा देखने को मिला जहां पे हमें पारवती नदी का एग्रेसिव रूप देखने को मिला इलिगंगा ट्रेक के रास्ते में रुदरनाग नाम का एक वाटरफॉल भी आता है यहां पे शिवजी का मंदिर भी है और यहां पे हमने मंदिर में अपना माथा टेक कर अपने ट्रेक को आगे बढ़ाया खीर गंगा लास्ट इन्हेबिटिट जगा है मान तलाई और पिन पारवती ट्रेक के रास्तों में पिन पारवती पास कनेक्टिंग पास है कुलो डिस्टिक के पारवती वैली का और लहॉलेंस पीती डिस्टिक के स्पीती वैली का खीर गंगा को आप पूरे साल भर विजिट कर सकते हैं बस विंटर्स के दो-तिन महिनों को छोड़ कर जब खीर गंगा में काफी जादा स्नोफॉल हो जाती है और खीर गंगा जाने का बेस्ट टाइम है समर्ज में और आटम सीजन में खीर गंगा ट्रेक के रास्ते में आपको काफी सारे शेपर्ड्स भी मिलेंगे जो अपनी भेडों को लेकर काफी जादा उंचे उंचे पास इस पर लेकर जाते हैं ताकि उन्हें वहाँ पे न्यूट्रिशियस घास खाने को मिल सके खीर गंगा ट्रेक के रास्ते में आपको इस टाइप के छोटे छोटे कैफिस देखने को मिलेंगे जहां पे आप एक टी ब्रेक लेकर अपने ट्रेक को आगे कंटीनियू कर सकते हैं क्योंकि ट्रेक में बीच बीच कर रुखना ही एडवाईजिबल रहता है खीर गंगा ट्रेक की बाकी ट्रेक से एक अलग बात ये भी है कि जबकि आपको बाकी ट्रेक में खुब सारा पानी कैरी करके रखना पड़ता है पर खीर गंगा में हर 15 से 20 मिनिट बाद कोई ना कोई वाटर सोर्स जरूर था जहां पर हम अपनी वाटर बाटल रिफिल कर सकते थे और हमें ज़ादा पानी कैरी करने की ज़रूरत नहीं पड़ी अगर आप भी खीर गंगा ट्रेक करना चाहते हैं या हिमाचल प्रदेश में कोई भी लोकेशन घुमना चाहते हैं तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स को ज़रूर चेक करें खीर गंगा साइट पे मौसम बदलने का कोई पता नहीं लगता और यहां पे बारिश कभी भी शुरू हो जाती है तो यहां पे एडवैजिबल यही रहता है कि अपना रेंकोर्ट साथ में कैरी करें क्योंकि इसकी जरूरत हमें कभी भी पढ़ सकती है खीर गंगा ट्रेक पर हमारे साथ साथ में बेहती हुई पारवती रिवर का ओरिजन है मांतलाई और मांतलाई से कसोल तक पहुँचते पहुँचते पारवती रिवर में कम से कम सो से ज़ादा छोटे और बड़े नाले मिल जाते हैं इसलिए ये रास्ते रिस्की भी होते हैं और यहाँ पे हमें साफधानी से रहना चाहिए अराव छे घंटे ट्रेक करने के बाद हम पहुंच गए खीर गंगा और खीर गंगा पहुंचते ही जो वहां का वियू था उसे देखकर हमारा दिल खुश हो गया यहरा नीला आस्मान और पहाड़ों को टकरा कर जाते हुए बादलों का नजारा सचमे आँखों के लिए एक ट्रीट ही था हर ट्रेक पर एक मस्ट कैरी चीज़ होती है जो की है वाइरले स्पीकर और हम भी अपना जैप का वाइरले स्पीकर लेकर गए थे जिसकी लॉंग लास्टिंग बैटरी और इजी टू कैरी डिजाइन ने हमारे ट्रेक को और भी फन बना दिया अगर आप भी जैप का स्पीकर खरीदना चाते हैं तो इस वीडियो में आपको इसका लिंक मिल जाएगा अगर आप भी कभी खीर गंगा आएं तो यहाँ पे गंदगी बिलकुल भी ना फैलाएं और यहाँ के इन्वाइमेंट को क्लीन रखने में अपना पार्ट ज़रूर प्ले करें और खीर गंगा ट्रिप का बेस पार्ट तो अब आता है जब खीर गंगा टॉप पहुँचने के बाद पूरे ट्रेक करने के बाद आप एक होट वाटर डिप लेते हैं और होट वाटर डिप के बाद आपके पूरी थकान ही मिट जाती है और ये नेचर का पूल है, जिस पूल में बैट कर आपको कुछ ऐसे नजारे दिखेंगे इस हॉट वाटर स्प्रिंग को पारवती कुन के नाम से जाना जाता है पारवती कुन की मानिता ये है कि भगवानों के समय में यहां पर खीर की नदी हुआ करती थी पर जब कल्यूग आया तो शिवजी भगवान ने परशुराम भगवान से कहकर उस नदी को पानी की नदी में बदलवा दिया खीर गंगा में हॉर्प वाटर स्प्रिंग का मज़ा लेने के बाद आप अपने कैंप्स में चेक इन कर सकते हैं और खीर गंगा में स्टे के काफी आप्शन्स एवेलेबल हैं अगर आपको इनके बारे में भी इंफर्मेशन चाहिए तो इस वीडियो की डिस्क्रिप्शन बॉक्स को चेक करें खीर गंगा टॉप पर शिवजी भगवान का एक टेम्पल भी है और टेम्पल के साथ ही में हॉट वाटर स्प्रिंग के गरम पानी का सोर्स भी है खीर गंगा के नजारे इतने बहतरीन हैं कि आप यहां पर काफी देर बैट कर बिना कुछ की हुए सिर्फ नेचर को एड्माइर कर सकते हैं तो ये था हमारा खीर गंगा का सफर अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो इस चैनल को सबस्क्राइब जरूर करें और इस वीडियो को लाइक भी जरूर करें